चीन और Pakistan की सैन्य चुनौतियों को देखते हुए भारत अपनी नौसेना को अपग्रेड करने की ओर तेजी से आगे बढ़ रहा है। भविष्य की जरूरतों के अनुसार भारतीय नेवी ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। इसके तहत भारत रूस के साथ मिलकर नई जनरेशन की SUBMARINE बनाने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है। खास बात यह है कि SUBMARINE बनाने की ये पेशकश खुद रूस ने की है। इसके तहत रूस ज्वाइंट SUBMARINE का डिजाइन और कंस्ट्रक्शन करना चाहता है। रूस का कहना है कि इसके तहत वो SUBMARINE की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी करेगा। अंग्रेजी अखबार इकोनॉमिक टाइम्स के अनुसार दोनों देशों के बीच सोची समिट के दौरान इसको लेकर मई में बात भी हुई थी। इस दौरान करीब दस बिलियन डॉलर की छह नई डीजल इलेक्ट्रॉनिक SUBMARINE पर चर्चा हुई, जिसकी भारत को जरूरत है। सबसे बड़ी बात यह है कि रूस टेक्नोलॉजी डिजाइन के साथ साथ कंस्ट्रक्शन के लिए राजी है। बताया जा रहा है कि SUBMARINE का नंबर अभी और भी बढ़ सकता है। आपको बता दें कि इस तरह के प्रोजेक्ट के तहत भारत को उसकी पहले nuclear arm submarine I N S Arihant मिली थी। इसे रूस ने विशाखापट्टनम में बनाया था। खबर के अनुसार SUBMARINE का डिजाइन और टेक्नोलॉजी का खर्च करीब दो सौ मिलियन डॉलर तक होगा, जिससे भारतीय नेवी का काफी पैसा बचेगा और उसे नई जनरेशन की SUBMARINE मिल जाएंगी। बताया जा रहा है कि दस बिलियन डॉलर की इस डील को पक्का करने के लिए बीस फीसदी रकम देनी होगी।